है Pakistan डेवलपमेंट के साथ 111वीं पोजीशन पे आज हमें नज़र आ रहा है। आज भी पाक रुपया अगेंस्ट यूएस डॉलर आठ पैसा डेप्रिशिएट होता हुआ हमें नज़र आया है। इंडिया में जो ऑयल लीकेज है उसकी वजह से उनकी पाइपलाइन को शट डाउन कर दिया गया। यूएस की जो ऑयल प्रोड्यूसर हैं शेल, उन्होंने भी अपनी प्रोडक्शन को रीवैम्प किया है। Pakistan की जो प्राइसेस हैं उनमें भी पुश मिलने वाला है आने वाले दिनों में ऑयल की प्राइसेस में। गोल्ड की अगर हम बात करें तो वो नेगेटिव टेरिटरी में ही ट्रेड हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम viewers, this is your host Sahar Khan and you watching Business News Daily. आज हम डिस्कस करेंगे Pakistan स्टॉक एक्सचेंज को, world stock market, forex and commodities को, जबकि अपने सेगमेंट्स के दौरान ही हम इंटरनेशनल डेवलपमेंट्स को और Pakistan की जो डेवलपमेंट्स हैं उनको डिस्कस कर लेंगे। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं अपने पहले सेगमेंट स्टॉक मार्केट से। स्टॉक मार्केट में हम सबसे पहले डिस्कस करते हैं Pakistan स्टॉक एक्सचेंज को। Pakistan स्टॉक एक्सचेंज की आज बात करें तो आज जो है Pakistan स्टॉक एक्सचेंज हमें 45,922 के लेवल पर नज़र आई। मार्केट स्टार्ट से जो थी वो डाउनवर्ड से अपवर्ड मूवमेंट पे गई और तकरीबन 241 पॉइंट्स जो है वो हमें पॉजिटिव नज़र आई। लेकिन आहिस्ता ही आहिस्ता मार्केट जो है वो वापस आती हुई दिखाई दी और अगेन जो है वो 200 प्लस के लेवल्स पर हमें जाती हुई दिखाई दी। लेकिन करंटली हमें जो मार्केट है वो नीचे आती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन होपफुली के स्टॉक मार्केट्स जो हैं आज पॉजिटिव ही क्लोज करेंगी। जबकि अगर हम आज के हाई की बात करें तो 45,978 पॉइंट्स का आज उसका हाई था और वॉल्यूम जो है वो भी 170 मिलियन जो है प्रोग्राम को रिकॉर्ड करते हुए 170 मिलियन जो है वो वॉल्यूम रहा। ये भी कोई नॉर्मल वॉल्यूम ही है, कुछ ख़ास अच्छा नहीं है। लेकिन अगर हम ऑल शेयर इंडेक्स की बात करें तो आज करंटली प्रोग्राम को रिकॉर्ड करते हुए तकरीबन 179 पॉइंट्स जो है वो हमें पॉजिटिव नज़र आए, 176 हमें नेगेटिव नज़र आए, 14 विद नो चेंज नज़र आए। टोटल 377 ऑल शेयर इंडेक्स में हमें स्टॉक्स ट्रेड होते हुए दिखाई दिए। जबकि अगर हम मार्केट लीडर्स की बात करें तो हमें मार्केट लीडर्स में आज हमें सीमेंट दिखाई दे रहा है, ऑटोमोबाइल सेक्टर हमें दिखाई दे रहा है, हमें कमर्शियल बैंक्स जो है वो ट्रेड होते हुए दिखाई दे रहे हैं, जबकि इंजीनियरिंग सेक्टर्स भी हमें आज मार्केट लीडर के तौर पर आज हमें नज़र आ रहा है। जबकि अगर हम Pakistan की एक लेटेस्ट इकोनॉमिक डेवलपमेंट की बात करें तो Pakistan आज हमें ट्रेडिंग अक्रॉस बॉर्डर्स इंडेक्स में जो है वो ऊपर आता हुआ दिखाई दिया है। Pakistan पहले जो वहाँ रैंक कर रहा था वो तकरीबन 141 पोजीशन पे जो है वो रैंक कर रहा था। उसके बाद करंटली जो है Pakistan डेवलपमेंट के साथ 111वीं पोजीशन पे आज हमें नज़र आ रहा है। तकरीबन थर्टी फर्स्ट पोजीशंस Pakistan ने अपवर्ड मूवमेंट की है। एफबीआर ने ख़ास अच्छा जो है वो किरदार अदा किया है, एक अच्छा रोल प्ले किया है। ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस के थ्रू जो है वो Pakistan हमें आज इस रैंकिंग के साथ नज़र आ रहा है। होपफुली कि आइंदा भी दिनों में हमें Pakistan की रैंकिंग इम्प्रूव्ड होती हुई दिखाई दे। अगर हम बात करें कि मेन थ्री जो सोर्सेज हैं जिस पे एफबीआर ने ज़्यादा जोर दिया है वो क्या हैं, तो वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहूँगी। एफबीआर ने ट्रेडिंग अक्रॉस बॉर्डर में तीन जो अहम पॉइंट्स है, क्रूशियल एरियाज जिसे हम कह सकते हैं, उस पर फोकस करके जो है अपनी ये रैंकिंग हासिल की है। उन पॉइंट्स को मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहूँगी।
उनमें सबसे पहले है कस्टम इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया है। दूसरा इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए जो फर्दर अननेसेसरी डॉक्यूमेंटेशन है उसको बिल्कुल ख़त्म कर दिया है। तीसरा जो है वो प्रोएक्टिव रोल प्ले किया है एफबीआर ने बाय रेगुलेटरिंग जो है वो बॉर्डर ट्रेड पे। साथ ही हम डिस्कस कर लेते हैं इंटरनेशनल स्टॉक्स मार्केट को। इंटरनेशनल स्टॉक मार्केट में एशिया को आज हम सबसे पहले डिस्कस करते हैं और एशिया हमें आज ओवरऑल जो है वो पॉजिटिव नज़र आ रही है। पॉजिटिव आने की मेन वजह जो है वो वहाँ के इकोनॉमिक रिकवरी है। Economic recovery due to to pandemic और जो है लॉकडाउन की वजह से वेस्टर्न जो कंट्रीज़ हैं उसके मुकाबले में एशियन कंट्रीज़ हमें ज़्यादा से बेहतरीन परफॉर्म करती हुई दिखाई दे रही है। वहाँ इकोनॉमिक रिकवरी काफ़ी तेज़ी से हमें दिखाई दी है। साल एंड 2020 से ही जो ये नंबर्स हैं काफ़ी इंप्रूव करते हुए नज़र आए हैं। जबकि अगर हम जापान की बात करें तो जापान जो है वो 1.61 परसेंट हमें पॉजिटिव ट्रेड होता हुआ दिखाई दिया। एज़ कम्पेयर टू कल जो है वो 1.58 परसेंट हमें जापान निकाय जो है वो पॉजिटिव नज़र आया है और मंडे को जो उसने लॉसेस किए थे वो आज हमें रिकवर होते हुए दिखाई दिए हैं। जबकि अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलियन हिस्से की तो 1.19 परसेंट जो है वो इंक्रीज़ होता हुआ हमें दिखाई दिया है। ऑस्ट्रेलिया के पॉजिटिव होने की बड़ी वजह यह है कि क्वींसलैंड स्टेट जो है उसमें कोरोना वायरस की वजह से लॉकडाउन लगा दिए गए थे। इन्वेस्टर्स वर थिंकिंग कि ये लॉकडाउन जो हैं वो ईज़ ऑफ करने, ईजी जो है ईजीनेस क्रिएट की जा रही है, उनमें लॉकडाउन ख़त्म करने की जो है वो आ, कोशिश की जा रही है क्वींसलैंड स्टेट के अंदर। तो इसी वजह से हमें जो है वो मार्केट पॉजिटिव नज़र आई। दूसरी बड़ी वजह है जो माइनिंग प्रोड्यूसर्स हैं उनकी वजह से, उनकी तरफ से जो प्रोडक्शन है उसमें इंक्रीज़ जो है वो एक्सपेक्ट किया जा रहा है, जिसकी वजह से हमें ऑस्ट्रेलिया पॉजिटिव नज़र आया है। ब्लू चिप जो है वो 1.47 परसेंट डिप कर गए हैं, जबकि अगर हम हैंग सेंग की बात करें तो हैंग सेंग भी हमें काफ़ी पॉजिटिव नज़र आया। रोबस्ट किस्म की जो डिमांड है हैंग सेंग स्टॉक्स की हमें बायर्स की तरफ से देखने को मिल रही है। ओवरऑल अगर हम एशिया की पॉजिटिविटी की बात करें तो मेन वजह है जेनेट येलन की स्पीच और जेनेट येलन के जो कमेंट्स हैं यूएस स्टिमुलस के हवाले से, उसने काफ़ी ज़्यादा जो है मार्केट को अपवर्ड पुश दिया है। एशियन स्टॉक्स हमें इसी वजह से आज पॉजिटिव नज़र आ रहे हैं। दूसरी वजह जो है वो ओवरऑल इकोनॉमिक रिकवरी है जिसकी पेस तेज़ी से बढ़ती हुई नज़र आ रही है और एशियन स्टॉक्स पर जो है वो काफ़ी पॉजिटिव इम्पैक्ट करती हुई नज़र आई है। मिडल ईस्ट भी जो है वो आज हमें पॉजिटिव नज़र आ रहा है। ओवरऑल अगर बात करें तदावुल हमें पॉजिटिव नज़र आ रहा है। हमें डीएफएमजी जो है वो पॉजिटिव नज़र आ रहा है 1.64 परसेंट, ए डी एक्स जो है वो हमें 2.64 परसेंट जो है हमें वो पॉजिटिव नज़र आ रहा है। ऑयल मार्केट्स जो है वो हमें स्टडी नज़र आ रही है। यही वजह है कि हमें जो मिडल ईस्ट है वो हमें काफ़ी पॉजिटिव नज़र आ रहा है। यूरोपियन स्टॉक्स को भी जो है वो हम डिस्कस कर लेते हैं। साथ ही जो बाइडन की इनॉग्रेशन के साथ ही जो यूरोपियन स्टॉक मार्केट्स है वो हमें अपवर्ड ट्रेड होती हुई नजर आई है। डैक्स स्टॉक्स की जो हैं वो हमें 0.2 परसेंट के साथ इंक्रीज होते हुए नजर आए, जबकि एफ टी एस सी भी हमें 0.4 परसेंट के साथ इंक्रीज नजर आए। जबकि हम दूसरी वजह की बात करें तो वो ही है कि सेक्रेटरी ट्रेजरी के लिए नामजद जेनेट येलन की जो है वो आज मीटिंग है, जिसमें वो अनाउंस करने वाली हैं तकरीबन वन 1.19 ट्रिलियन का स्टिमुलस जो कि कोविड 19 के लिए दिया जाएगा और ये इकोनॉमी की रिकवरी के लिए काफ़ी सूदमंद साबित हो सकता है। सेक्रेटरी ऑफ ट्रेजरी के लिए नामजद जेनेट येलन आज जो है वो फाइनेंस कमेटी में पेश होने वाली हैं और तकरीबन 1.9 ट्रिलियन डॉलर्स का रिलीफ कोविड 19 के लिए जो है वो अनाउंस करने वाली हैं, अनवेल्ड करने वाली हैं। ये जो रिलीफ है वो इकोनॉमिक रिकवरी को पुश करने के लिए, अपवर्ड पुश देने के लिए एक सूदमंद साबित हो सकता है। अगर हम बात करें जर्मनी की तो ओलाफ स्कॉल्स की तरफ से जो है वो जर्मनी में लॉकडाउन स्ट्रिक्ट करने की तरफ जो है वो ज़्यादा जोर दिया जा रहा है और जो लॉकडाउन की डेट है वो उसको एक्सटेंड करने की जो है वो पेशकश की जा रही है। यूएस स्टॉक्स जो हैं वो हमें नेगेटिव ट्रेड होते हुए दिखाई दे रहे हैं। जी S and P, Dow Jones, Nasdaq तीनों ही तकरीबन नेगेटिव हैं और फ्यूचर्स की बात करें तो वो भी हमें नेगेटिव ही नज़र आ रहे हैं। ओवरऑल अगर हम आज की बात करें तो आज यूएस स्टॉक मार्केट जो है वो मिक्स टू नेगेटिव रह सकती है। इसी के साथ व्यूअर्स बढ़ते हैं अपने दूसरे सेगमेंट फॉरेक्स की तरफ। फॉरेक्स में पाक रुपीज़ वर्सेस यूएस डॉलर की बात कर लेते हैं। जैसे हम पहले ही बता चुके हैं कि ये आँख मचोली पाक रुपीज़ वर्सेस यूएस डॉलर की जो पैरिटी में है वो चलते रहने वाली है। ऐसा ही आज भी हुआ है। कल भी तकरीबन 16 पैसा डेप्रिशिएट हुआ था। आज भी पाक रुपया अगेंस्ट यूएस डॉलर 8 पैसा डेप्रिशिएट होता हुआ हमें नज़र आया है और यूएस डॉलर जो हम, हमें वो 160.61 के लेवल्स पर ट्रेड होता हुआ नज़र आया है। यूरो वर्सेस यूएस डॉलर की बात करें तो यूरो जो है वो हमें 1.21 पर ही ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है। इसको एनालिस्ट जो है वो बेरिश ही एक्सपेक्ट कर रहे हैं। अगर यूरो वर्सेस यूएस डॉलर की पैरिटी की बात करें तो यूरो के लिए प्लेंटी ऑफ रीजंस है कि वाई यूरो इज़ बेरिश और क्यों जो यूरो है वो बेरिश रह सकता है। जिसमें सबसे पहले बात करते हैं जर्मन इकोनॉमिक डेवलपमेंट की, जर्मन इकोनॉमिक ग्रोथ की बात कर लेते हैं, पॉलिटिकल क्राइसिस की बात कर लेते हैं, इटली में slow vaccine roll out in Europe में की बात कर लेते हैं और ईसीबी की मीटिंग जो है वो इस वीक होने वाली है, लेकिन उसके नतीजे जो हैं हम ये कह सकते हैं कि ईसीबी मीटिंग्स के जो की पॉइंट्स हैं वो सेम ही रहने वाले हैं, चेंज नहीं होने वाले। इसके अलावा बहुत से मार्केट में ऐसी न्यूज़ प्रिवेल कर रही हैं जो यूएस डॉलर को स्ट्रॉन्ग साबित करती हैं और यूरो अगेंस्ट यूएस डॉलर वीक ही रहने वाला है। जबकि ग्रेट ब्रिटेन पाउंड की बात करें तो 1.36 पर हमें ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है अगेंस्ट डॉलर और ओवरऑल गेन की बात करें तो ग्रेट ब्रिटेन पाउंड ने अगेंस्ट डॉलर 0.2% जो है वो गेन किया है। लेकिन एनालिस्ट एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि Great Britain pound against dollar bearish ही है और क्योंकि डॉलर को स्ट्रेंथ मिलती है फर्दर तो फर्दर जो है ग्रेट ब्रिटेन पाउंड और उसकी अदर ऑपोजिट करेंसीज जो हैं वो डाउनवर्ड ही जाने वाली हैं। इसी के साथ व्यूअर्स बढ़ते हैं अपने तीसरे सेगमेंट कमोडिटीज़ की तरफ।
ऑयल के हवाले से मार्केट में तीन चार न्यूज़ जो हैं वो गर्दिश कर रही हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी, लेकिन उससे पहले हम ऑयल के लेवल्स की बात कर लेते हैं। डब्ल्यू टी आई हमें 52 और ब्रेंट हमें 55 पर ट्रेड होता हुआ नज़र आ रहा है, कदरे फ्लैट ही नज़र आ रहा है। सबसे पहले बात करते हैं ऑयल के हवाले से लीबिया की जो फर्स्ट न्यूज़ है, लीबिया में जो ऑयल लीकेज है उसकी वजह से उनकी पाइपलाइन को शट डाउन कर दिया गया। दूसरा, अगर हम साउथ अफ्रीका के ऑयल इंडस्ट्री की बात करें तो साउथ अफ्रीका में जो ऑयल पॉलिटिकल सर्कमस्टांसेस हैं वो थोड़े अनसर्टेन है, जिसकी वजह से हमें ऑयल मार्केट्स उसकी अनसर्टेन नज़र आ रही हैं, क्लियर नज़र नहीं आ रही। जब से सऊदीया ने प्रोडक्शन कट की बात की है, रशिया के ऑयल में ऑयल की डिमांड में इजाफा होता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके अलावा यूएस की जो ऑयल प्रोड्यूसर हैं शेल, उन्होंने भी अपनी प्रोडक्शन को रीवैम्प किया है और ऐसी खबरें आ रही हैं कि जो बाइडन साहब जो है उनकी एडमिनिस्ट्रेशन यूएस की ऑयल इंडस्ट्री को बूस्ट करेंगी, उनकी जो अर्निंग है उसमें ऑयल की वजह से इजाफा देखने को मिल सकता है। इसके अलावा गोल्डमैन साक्स ने कहा है कि ऑयल के जो प्राइसेस हैं वो हमें 60 टू 65 डॉलर पर बैरल पर ट्रेड होती हुई नज़र आ सकती हैं, लेकिन अगर डब्ल्यू टी आई की प्राइसेस को फर्दर बूस्ट मिलता है तो ब्रेंट की प्राइसेस भी बढ़ सकती हैं और अगर ये डब्ल्यू टी आई और ब्रेंट का गैप हमें कम होता हुआ नज़र आया तो हमें वाकई जो है ऑयल हमें 60 टू 65 के लेवल पर ट्रेड होता हुआ नज़र आएगा। और इसी के साथ Pakistan की जो प्राइसेस हैं उनमें भी पुश मिलने वाला है आने वाले दिनों में ऑयल की प्राइसेस में। डब्ल्यू टी आई और ब्रेंट की जो प्राइस गैप की मैंने कमी की बात की है उसकी वजह से ऑयल की डिमांड में एज सच इंचेस ना आए, लेकिन जो हमें शेयर्स हैं ऑयल के वो ऊपर नीचे होते हुए ट्रेड होते हुए दिखाई दिए जा सकते हैं। गोल्ड करंटली प्रोग्राम को रिकॉर्ड करते हुए हमें 1840, 1843 के लेवल पर ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है। गोल्ड की अगर हम बात करें तो वो नेगेटिव टेरिटरी में ही ट्रेड हो रहा है। अगर हम उसके डाउनवर्ड की बात करें कि डाउनवर्ड लेवल आज के दिन में कितना हो सकता है तो गोल्ड 1830 के लेवल पर तक जो है वो आ सकता है और अपवर्ड की अगर जहाँ तक मैं बात करूँ 1850 से 1860 के लेवल्स पर हमें नज़र आ सकता है। लेकिन करंटली भी गोल्ड नेगेटिव टेरिटरी में ही नज़र आ रहा है क्योंकि यूएस डॉलर को ज़रा सा पुश मिलने की देर है और गोल्ड वापस नेगेटिव हो सकता है, 1830 तक आज के दिन में तकरीबन जा सकता है। तो व्यूअर्स, इसी के साथ अपनी मेज़बान सहर खान को दीजिए इजाज़त। कल न्यू फैक्ट्स एंड फिगर के साथ हाजिर होते हैं। And keep watching Business News Daily with Ehsan Iqbal.